हाई गाईज, वेलकम टू देप्टरस क्लासेस, माई नेम इस उलकदिबदाश, आज की इस वीडियो में हम प्लास 10 की एक बहुत ही इंपोर्टेंट चाप्टर साइंस की स्टार्ट करेंगे, जो की है इलेक्रिसिटी, चाप्टर की नाम इदर पे लिख रहा हूँ, चाप्ट इलेक्रिसिटी के बारे में जब हम बात करते हैं, किसके बारे में, इलेक्रिसिटी के बारे में, तब कारेंट जैसा कुछ हमारे ब्रेंड में आता है, चलिए, तो इलेक्रिसिटी कारेंट ये क्या है बई, इलेक्रिसिटी कारेंट बताए तो ये क्या है, सुनिए, इनके ब चार्ज की बारे में पढ़ना, इसके बारे में जानना वही electricity है, लेकिन चार्ज क्या है, चार्ज की बारे में तो पढ़ेंगे सही, लेकिन चार्ज है क्या, सुनिए, चार्ज की बारे में हम details में आपको बता रहे हैं, फिलहाल आप जान लो, चार्ज दो तरह की है, एक positive, यह चीज आप जान लो, ठीक है, अच्छा, तो electricity का दो ब्रांच हमें पढ़ना है, number one पढ़ना है static electricity, कौन सी electricity, static electricity, और number two जो ब्रांच पढ़ना है, वो है current electricity, जो बता रहा हूँ मेरे बाई, वो आप अच्छे से note कर लो, बहुत काम की चीज़ बताऊंगा, दूसरा है current electricity, electricity का दो ब्रांच पढ़ना है, static electricity और current electricity, बोलो clear है, charge दो तरह की है, positive और negative, अच्छा, static जो वाड़ है, static जो वाड़ है, इसका मतलब होता है rest, क्या होता है, rest होता है, तो static electricity, जब charge हमारा rest पे हो, एसा खड़ा हुआ हो, ना इज़र जा रहा है, ना उदर जा रहा है, ना आगे जा रहा है, ना पिज़े जा रहा है, यानि की, charge एक जगा हो, तो हम कहते है, charge rest पे है, तो अगर charge rest पे है, तब उसका study करना इसको कहते है, static electricity, मेरे बाई, static word का मतलब ही होता है, rest, टिक है, अच्छा, current electricity, जब charge हमारा motion पे है, charge कहां पे है, motion पे है, इसको जरूर याद रखन हाँ, charge motion पे है तो current है, ठीक है, तो charge motion पे है, तो current electricity, आप ऐसे भी याद कर सकते हो, current यानी की motion, तो static यानी की rest और current यानी की motion, बोलो clear है बात? क्लेर है? अच्चा, Static Electricity आपका Insulator शो करता है, कौन शो करता है? Insulators, जिनके त्रू Electricity आसानी से पास नहीं हो सकता है, और आपका Current Electricity शो करता है, Conductors वगेरा, यानि कि जिनके त्रू Electricity आसानी से पास हो सकता है, लेकिन ऐसा क्यों? Σ्टेटिक इलेक्रिसिटी इनसुलेटर क्य और current electricity conductor ही क्यों? Because insulator के पास एक खूबिया होता है कि ये charge को एक जगा जमा के रख सकता है सुनो, बहुत important बात static electricity insulator show करता है clear है? insulator के पास क्यों ऐसा होता है? insulator के पास एक खूबिया है मानलो ये एक insulator है, ये plastic है insulator है तो insulator के पास एक खूबिया होता है कि अगर इसके पास charge आ गया तो ये charge को एक जगा जमा के रख देता है पुड़ा body में फेलने नहीं देता है लेकिन conductor के पास ऐसा नहीं होता है conductor के पास अगर मानलो ये metal की rod होता तो conductor के पास charge आया तो ये पुड़ा body में distribute हो जाएगा ठीक है, मानलो ये आपका insulator है इसके अंदर charge आया, मानलो positive charge आया ठीक है, क्योंकि charge positive, negative दो तरह की होता है, positive charge आया ठीक है, charge की पुड़ा fill देंगे पुड़ा समझ में आयाएगा, tension लेने काली बात नहीं है सिर्फ इतना जान लो, कि insulator है आई है ये insulator तो इसके पास charge आया, तो इधर पे ही वो इसको जमा के रख देगा, ठीक है लेकिन conductor के पास अगर charge आता है मानलो ये conductor है इसके पास charge आता है, मानलो positive charge आया तो ये क्या करेगा इन charge को पुड़ा body में ऐसा distribute कर देगा, ठीक है पुड़ा body में ऐसा distribute कर देगा तो ये ही insulator और conductor की कुछ difference था, कि insulator charge को जमा के रख सकता है और conductor charge को पुड़ा body में distribute कर देता है, और इसकी ये property के वज़ा से जब आप एक insulator यानि के pen को आपने hair पे rub करते हो, और इसको paper के चोटे-चोटे piece के किनारे लेके जाते हो, तो paper की pieces इसमें attract हो जाता है, इसा चिपक जाता है ठीक है, ये ही property के वज़ा से clear है बोलो, अच्छा, तो इतनी बात हमको समझ में आ गया, चलिए इनको nude कर लो, nude कर लो इनको electricity का दो branch है, static electricity और current electricity static मतलब rest, तो static electricity यानि कि जब charge हमारा rest पे हो, current मतलब motion जब charge हमारा motion पे हो ठीक है, nude कर लिया, static electricity insulator show करता है, और current electricity conductor show करता है चलिए, हटाते है और सबसे important एक बात बताते है चलिए आभी मैंने इसको हटाया कि charge in motion जब charge motion पे होगा इसको ज़रूर याद रखना जब charge हमारा motion पे होगा कहां पे होगा motion पे होगा, तब वहाँ current की बात ज़रूर आएगा, charge motion पे है तो current है, ये line ज़रूर आप notes में डाल लेना, बहुत important line है charge motion पे है तो क्या है, current है charge motion पे है, तो current है follow clear है बात, हटाया जाए इनको charge की बारे में देखे, charge की fill देते है आपको, चलिए heading लगाईए charge, heading लगाईए charge, इनको हटाते है heading लगाईए charge, इसके बारे में अभी पढ़ना है हमने बताया कि charge दो तरह की होता है, charge कितने तरह की होता है दो तरह की एक होता है positive charge दूसरा होता है negative charge ठीक है बाई तो heading लगाई एlectric charge electric charge charge को हम capital Q से लिखते है सुनिए इसको small Q से भी लिखा जाता है तो electric charge हमारा दो तरह की है एक है positive दूसरा है negative सुनो important बात अगर मालो positive positive दो बेचारा है इनको एक साथ आने का मन हुआ लेकिन वो अगर चाते भी है फिर भी नहीं आ सकते है क्यों positive positive के बीच में repulsion होता है negative negative के बीच में repulsion होता है चली देखते है positive negative के बीच में attraction होता है चली अगर positive positive एक साथ आना चाहता है नहीं होगा क्योंकि एक दुसरे को रिपेल करेगा अगर मानलो निगेटिव निगेटिव आता है फिर भी एक दुसरे को रिपेल करता है अगर मानलो निगेटिव पॉजिटिव आता है तब तब आई एट्रक्ट करेगा क्या करेगा और मानलो अगर पॉजिट डिफ्रेंट चार्ज होता है यानि कि अनलाइक चार्ज होता है तो एक दूसरे को एट्रक्ट कर लेता है बोलो क्लियर है ये बात जब भी सेम सेम पोजिटिव पोजिटिव निगेटिव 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 यानि कि लाइक चार्ज होता है एक दूसरे को रिपल करता है और जब भी different different charge होता है यानि कि positive negative negative positive different different charge होता है तो attraction होता है तो आप के सकती हो like charge repel each other and unlike charge attract each other बोलो clear है इतनी बात clear है लेकिन by charge की बारे में तो feel ही नहीं आया चार्ज क्या है ये तो बता दो चली इनको नूट कर लो फिर बताते है हटाया जाए चलो अभी सुनो charge क्या चीज है एक ही बार में समझ में आएगा सुनो charge कोई भी body का किसका कोई भी body का intrinsic property है कोई भी particle का एक intrinsic property है एक अंदर की property है clear है जिस property के वज़ा से ये body मानलो इस body के अंदर charge है तो इस property के वज़ा से इस property के वज़ा से ये body आपने आस पास ऐसा एक field बनाएगा क्या बनाएगा? field बनाएगा फिर से मान लो इसके अंदर charge है इसके अंदर क्या है? charge है तो charge होने के वज़ा से ये body आपने आस पास ऐसा एक field बनाएगा ऐसा एक अलाका बनाएगा और इस field के अंदर जो इसने बनाया है अगर किसी दूसरे charge body आया तो ये इसको एक electrical force लगाएगा क्या लगाएगा? electrical force लगाएगा, देखिए क्या मान लो ये एक charge body है इसके अंदर positive charge है कि ये charge positive और negative दो तरह की होता है तो मान लिए इसके अंदर positive charge है तो charge होने के वज़ा से यह आपने आस पास ऐसा एक field बनाएगा क्या करेगा? field बनाएगा तीक है, इस field के अंदर जो इसने बनाया है अगर किसी दूसरे charge आया, मानलो एक positive charge आया तो positive positive के बीच में repulsion होता है यानि कि इदर पर दखा देगा, इसको repel करेगा क्या करेगा? repel करेगा मानलो इसे field के अंदर एक negative charge आया तो यह positive is negative को आपनी तरफ ऐसा खीच लेगा तीक है? यानि कि attract कर लेगा क्या कर लेगा? attract कर लेगा बोलो clear है बात? clear है? समझ में आया? चलिए, और देखते है मानलो यह अभी एक body है जिसके अंदर negative charge है बाई इसके पास positive ता, इसको negative consider कि अब एचारा नराज हो जाएगा इसलिए ठीक है? चलिए, तो negative होने के वज़ासे यह आपने आसपास एसा एक क्या बनाया? बिल्कुल field बनाया, समझ में आ गए आपको field बनाया, इस field के अंदर जो इसने बनाया है, मानलो एक positive charge आया, तो यह negative इस positive को अपने तरफ ऐसा attract कर लेगा क्या कर लेगा? attract कर लेगा क्योंकि हम जानते है, positive negative attraction होता है, clear है? बोलो, मानलो अभी एक negative आया, तो यह negative इस negative को बाहर की तरफ repel करेगा क्या करेगा? repel करेगा क्योंकि negative negative repulsion होता है बोलो, clear है? समझ में आ गया इतना बात, थुड़ा थुड़ा बात समझ में आया लेकिन definition कैसे लिखे? सुनी आप ऐसे लिख सकते हो कि charge is the intrinsic property of any body by virtue of which the body makes a field around itself and if any other charge come inside this field if any other charge come inside this field then the body will apply an electrical force on the other charge body अभी यह जो electrical force है जो repulsive force है, attractive force है यह depend करेगा charge की nature की उपर अगर positive positive है repulsion positive negative है attraction negative negative है repulsion negative positive है attraction यानि कि यह जो electrical force लगा रहा है यह किसके उपर depend करेगा charge की nature की उपर इसलिए इसको आमने बताया है पहले ही, बोलो clear हुआ अभी charge की definition बताया, आपको clear हुआ, चले, आभी सुनो, ये जो field, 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 field में बताया है, इस field को कहते है, electric field, क्या field, electric field, electric field, और इसको capital E से ऐसे लिखते है, जिसके बारे में आप class pure physics में जाके details में पढ़ोगे, फिलहाल tension लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जालो, इस field को कहते है, electric field, electric field क्या है, कोई भी charge particle की around के एक reason है, charge particle के किनारे की एक reason है, ये एक imaginary field है, ठीक है, तो ये क्या कहता है, इस field के अंदर अगर किसी दूसरे charge आता है, तो ये इसके उपर एक electrical force लगाता है, ठीक है, एक electrical force लगाता है, बोलो clear हुआ बात, clear हुआ हटाया जाए इनको, अगे बढ में आप से करेंगे, जिसमें से question आने का chance बहुत ही ज्यादा है, चलिए, हटाते है, पहली important बात क्या है, देखिए, हमारे जो charge है, इसका SI unit क्या है, हमारे जो charge है, क्यूँ, charge की SI unit क्या है, the SI unit, the SI unit of electric charge, electric charge की SI unit क्या है, electric charge की SI unit होता है, मेरे भाई, सुनो, कुलम, क्या होता है, कुलम, कुलम, जिसको हम ऐसे capital C से लिखते है, कुलम क्या है, एक बहुत ही, एक famous scientist का नाम है कुलम, जिनके नाम से आपको class 12 physics में जाके, एक law मिलेगा, कुलम slow, तो आप अंदाजा लगा सकते हो, ये chapter कितना important है, ठीक है, कुलम slow मिलेगा, कुलम slow में क्या बताया गया है, हमने जो बताया ये जो force लगा रहा था, ये जो repulsive force, attractive force लगा रहा था, दोनों charge के बीच में जो force लग रहा था, इस force के बारे में ही slow में बताया गया, कुलम slow में, ठीक है, clear है वोलो, अच्छा, तो इतना हमने जानना है कि the SI unit of electric charge is column जिसको C से लिखा जाता है ठीक है अभी देखो बात number 2 सबसे छोटा जो charge की value होता है हमने charge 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 बहुर बार ही बताया है आपको charge लेकिन charge की जो सबसे छोटा value independently exist करता है वो कितना होता है देखे the smallest value of charge the smallest value of charge ऐसा लिख दो the smallest value of charge इन में से एक मार की क्वेशन आ सकता है the smallest value of charge that can exist that can exist independently exist independently यह वार जरूर यूज करना that can exist independently is कितना 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम C से कुलम लिखा जाता है क्योंकि charge की SI unit होता है कुलम ठीक है तो charge की जो सबसे छोटा value exist करता है वो होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम इसको charge of 1 electron भी कहा जाता है क्या कहा जाता है charge of 1 electron ठीक है बोलो clear है अच्छा आभी देखो बात नमबर 3 हमारा जो electron है इसको ऐसे लिखते है जो proton है इसको ऐसे लिखते है ठीक है clear है अच्छा एलेक्टरोन के पास negative 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम होता है ठीक है C क्यों लिख रहा हूँ क्योंकि यह charge की एक value है charge के सा unit कुलम होता है इसलिए proton की पास जो charge होता है वो होता है positive 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम बट दुनों की जो magnitude है क्या है magnitude है वो similar है यानि की 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम बोलो clear है magnitude में positive है आएगा तो इनकी जो magnitude है 1.6 into 10 to the power minus 19 कुलम तो इसी बजा से ही इसको charge of one electron कहा जाता है और इसको fundamental charge भी कहा जाता है ठीक है कौन सी charge fundamental charge बोलो clear है यह जो value है जरूर याज रखना निमरिकल में बहुत काम आता है ठीक है clear है चलो तो इनको हमने देख लिए आच्छा ओर एक बात चले हमने वान कुलम वान कुलम बहुत बार बताया है चार्ज की ऐसा unit कुलम होता है लेकिन देखिए वान कुलम किसके बड़ाबर होता है वान कुलम यानि की 1C equal to होता है 6.25 into 10 to the power 18 electrons की बड़ाबर यानि कि आप कह सकते हो कि 6.25 into 10 to the power 18 electrons मिलके मेरे वाई एक कुलम की चार्ज बनाता है तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि 1 कुलम एक बहुती ज्यादा quantity है क्योंकि 1 कुलम equal to 6.25 into 10 to the power 18 electrons होता है इतने electrons मिलके एक कुलम की चार्ज बनाता है बोलो clear हुई बात? clear हुई? आच्छा और एक बात देखो नूर क्येस डालो अगर किसीने बताया charge q equal to charge q equal to 5 वो गलत बात है charge 5 कुलम सही बात है charge q equal to मालनो बताया है 2 गलत है 2 कुलम सही है यानि कि charge की एसाइउनीट होता है कुलम charge की SI unit होता है column जो की लगाना बहुत जरूरी है ठीक है SI unit लगाना बहुत जरूरी होता है clear है बोलो इतनी बात अच्छा आभी देखो और एक important बात बताएंगे heading लगाईए quantization of charge heading लगाईए quantization of charge quantization of charge इसकी heading लगाईए quantization of charge क्या होता है तुरा fill देते है quantization of charge quantization of charge कोई-भी body को आपको charge करना है क्या करना है? charge करना है वैसे तो बहुत सारा प्रोसेस है friction से कर सकते हो,ою conduction से कर सकते हो dental Index से कर सकते हो, लेकिन हमारा जो basic, main जो हमारा मंत्र है वो क्या है? देखिए अगर किसी भी बोडी को मानलो यह एक बोडी है इसको चार्ज करना है क्या करना है चार्ज करना है तो आइदर आप उसको इलेक्ट्रोन दे दो और उससे इलेक्ट्रोन बहार ले लो ठीक है क्या बताया अगर किसी बोडी को सुनो इंपोर्टन बात किसी बोडी को चार्ज करन आईदर उसको इलेक्ट्रों दे दो और उससे इलेक्ट्रों बाहर लेलो, क्लियर है, अगर आप उसको इलेक्ट्रों दे दोगे, मानलो इसके अंदर एसे पॉजिटिव निगटिव शांती से बैठा था, ठीक है, अगर आप इसको इलेक्ट्रों दे दोगे, तो एक इलेक्ट बॉडी निगेटिव लिचार्ज हो जाएगा अभी दूसरे केस में देखो इसे पॉजिटिव निगेटिव शांती से बठा हुगा था निउट्रल था आपने इलेक्ट्रोन बाहर ले लिया यानि कि इसको बाहर ले लिया तो बॉडी हो गया पॉजिटिव लिचार्ज बोलो बचा है तो बॉडी हो गया पॉजिटिव लिचार्ज तो आपकी जो में बात है वो क्या है आगर आप एक बॉडी को चार्ज करना चाहते हो तो आइदर आप उसको इलेक्ट्रोन दे दो यानि कि अगर आप उसको इलेक्ट्रोन दे दोगे यानि कि माइनस ए क्लियर है और आप कितना इलेक्ट्रोन दे दे कितना इलेक्ट्रोन बाहर ले ले सुनिए अगर आप इलेक्ट्रोन देना चाहते हो तो आइदर एक इलेक्ट्रोन दो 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 तीन दो चार इलेक्ट्रोन दे दो एसा नहीं होना चाहिए यह बेलू हमेशा इंटीजर होना चाहिए अगर आप ये अन्य फार अधे पेंशिल नहीं हो सकते हैं ये लेकिन आप हाफ पेंसिल लेइ लेकिन लेकिन नहीं ले सकते हो तो N की value है हमेशा integer होना चाहिए यानि कि N होना चाहिए Q equal to plus minus N E इसको कहते है quantization of charge क्या कहते है quantization of charge यानि कि the charge created by a body is always an integral multiple of the smallest unit of charge यह होता है smallest unit of charge तो charge created by a body is always an integral multiple of smallest unit of charge इसको कहते है quantization of charge बोलो clear हुई बात? quantization of charge clear हुआ हटाया जाए इनको इससे question आता है कैसा आता है देखिए एक value आपको दे देगा देखे बताएगा कि check करो कि ये exist करता है या नहीं मालो q equal to something दे दिया बताएगा ये charge exist करता है या नहीं आपको check करना है तो इस formula के through कर सकते हो ये class 12 पे जाके इसा मिलता है ठीक है electrostatic पे clear है बोलो अच्छा अभी हमारा जो topic है वो है conductor and insulator क्या है conductor and insulator heading लगाई है conductor and insulator conductors and insulators देखिए इसमें बाई क्या जानना है हम सभी जानते हैं क्या conductor होता है क्या insulator होता है देखिए conductor यानि की जिसके through electricity pass हो सकता है और insulator यानि की जिसके through electricity pass नहीं हो सकता है conductor यानि की जिसके through आपका electricity आसानी से आसानी से pass हो सकता है insulator यानि की जिनके through आपका electricity आसानी से pass नहीं हो सकता है clear हुई बात यह सबी को पता है conductor के example दे तुमाल लो metals वगेरा metals का अन्द हमालो copper aluminum, etc और इसका example दे तुमालो plastic वगेरा plastic और मालो glass road glass की road, ठीख है ऐसा example दे सकते हो आप ठीख है, अभी बैइ क्या आपने कभी ये question कुछ से किया है, कि बैइ conductor के से electricity इसके थ्रू पास हो रहा है लेकिन इंसुलेटर के पास वो चीज नहीं है जिसके वज़ा से electricity पास नहीं हो रहा है क्या ये question आप कुछ से किया है नहीं किया चलिए question मानलों में ऐसा आ गया एक्जाम पे कि बारी कंडक्टर के थ्रूउलेक्टिकी प्छेटी पास हो रहा है। इसके वजहा. तो आपकी आंसर क्या रहेगा सुनिए ये main खेल होता है free electron की this is because of free electrons क्योंकि conductor के पास free electrons होता है इसके वज़ा से ही इसके true electricity पास होता है क्या खेल? खेल होता है ये free electrons की किसकी? free electrons की भाई ये तो रटने वाली line हो गया free electron आया कहा से इसकी concept तो बता दो हमने माना कि conductor के पास free electron है insulator के पास ये नहीं है वो बिचारा बुला है तो इसके पास free electrons नहीं है लेकिन क्यूँ ऐसा है? ये तो बता दो सुनिए conductor के example और भी clear करते है मान लो इसको हम सभी ने देखा है रुके येसे ओयर हम सभी ने देखा है हमारा सभी का गर के होता है ये जो है प्लास्टिक का कवरिंग ये इंसुलेटर है ये जो copper की ओयर दिखाई दे रहा है ये हमारा conductor ये disconnected है भाई tension लने वाली बात नहीं है चलिए तो इनको हमने देख लिया सभी के गर पी ये है तो ये जो copper की ओयर था इसको तुड़ा बढ़ा करके हम इदर पर बनाते है चलिए मानलो यसा हम क्या बता रहे है free electron इसके पास कहा से आया conductor के पास कहा से वो दिखाने की कोशिश कर रहे है और आप अगर इंसुलेटर के एक्जम्पल दे तो मानलो ये ग्लास रोट और प्लास्टिक वगेरा ठीक है अच्छा ये copper की वो वयर था वो प्लास्टिक की वो वयर था ठीक है अच्छा तो एक चीज हम जानते है जितना भी मेटर्स होता है वो सभी आपने आपने अपने अहल से बना हुआ होते है क्लियर है जानते है अच्छा तो इसके पास ये copper की वैर थे दो इसके पास गयर है तो इसके पास नहीं होता है लाखोई atoms होता है और एसा बड़ा बड़ा नहीं होता है वह बहुत छोटा होता है, टीक है? अच्छा, अब ही हमारा मन इदर पे कुछ नहीं हुआ हम क्या चाईए, हमें इसको zoom करके देखना है, इसको भी zoom करके देखना है, किसी भी एक को, टीक है तो हमें इसका atom कुछ यू दिखाई देगा तो देखिए conductor की जो atom की size है conductor की जो atom की size है वो तुड़ा बड़ा है और insulator की जो atom की size है वो तुड़ा छोटा है तो इससे क्या होता है इसके लिए जो outermost electron है conductor की atom की case में यह outermost electron nucleus से थुड़ा दूरी पे है देखिए यह nucleus से किनारे है यह भी किनारे है लेकिन यह जो electron है वो थुड़ा दूरी पे है nucleus की इसलिए nucleus की जो attractive force है वो इसे कम मिल रहा है clear है इसके वज़ा से अगर बाहर से थुड़ा भी energy मिल जाए तो यह electron बाहर free होके आ जाएगा और यही electron जो बाहर free होके आ गया इसको कहते है free electron क्या कहते है इसको कहते है free electron और यही free electron conductor के पास होने के वज़ा से इसके through electricity pass हो सकता है लेकिन insulator के case में क्या होता है इसका जो atom की size है वो आप देख सकते हो इसके comparison में छोटा है तो outermost electron को nucleus की जितना भी attractive force मिल रहा है वो इससे कुश है बाई तो यह बाहर free होके नहीं आएगा वो बाहर free होके नहीं आएगा यानि कि free electron insulator के case में नहीं आएगा अगर free electron ही नहीं आएगा तो insulator के through electricity pass नहीं होएगा ठीक है क्योंकि free electron क्या करता है current बनाने में help करता है clear है वो लो conductor के पास free electron कहा से आया समझ में आ गया conductor की atom की जो size है वो बड़ा होता है size बड़ा होने के वज़ा से जो outermost electron है उसको nucleus की attractive force कम मिलता है जिसके वज़ा से अगर बाहर से energy मिला तो ये बाहर free होके आ जाता है वर ये ही electron को क्या कहते है free electron बट इसके case में ऐसा नहीं होता है क्यों नहीं होता है क्योंकि इसका जो size है वो छोटा है इसके लिए जो outermost electron को जितना भी attractive force मिल रहा है वो इससे कुश है बई टिक है बो clear है इसलिए इसके case में free electron नहीं आता है clear है तो हमने क्या देखा फिर से देखते हैं इसको हटा देते हैं चलिए नूट करना है तो कर लो हमने देखा कि conductor के पास free electron होता है और insulator के पास free electron नहीं होता है तो भई हम insulator के बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे conductor की तो बना दो एक conductor चलिए marker change करते है बना दो एक ऐसे conductor इधर पे ऐसा एक conductor बना दो टिक है इसके अंदर हमने देखा कि ऐसे atoms थे ऐसे atoms थे और atom की आउटर मुष शेल से electron ऐसा बाहर आया था टिक है जिनको हमने free electron नाम दिया free electron नाम दिया था टिक है अच्छा तो अभी हम इन atom को थोड़ा side में रखते है और free electrons की बात करते है तो चलिए atom को थोड़ा हटा देते है इधर से atom को हटा देते है और यह जो electrons है free electrons है उनकी बात करते है देखिए अभी start हो रहा है सबसे important बात मन लगा के देखिए यह जो free electrons है कहाँ पे conductor की अंदर वो ऐसा शांती से बेठा नहीं है वो randomly move करता रहता है इसको इधर मान लो जाने का मर्जी है जा रहा है इसको इधर मन है जा रहा है इसको इधर जा रहा है इसको इधर जा रहा है यानि कि जिसको जहां मर्जी वहाँ जा रहा है उनका जो random motion है वो चलता रहता है conductor के अंदर किसका random motion free electron का कैसा motion randomly move करता रहता है अब देखिए क्या यह free electrons पागल है क्यों भाई इससे random move करेगा क्योंकि thermal energy के वज़ा से वो randomly move करता रहता है मान लो बाहर की temperature ज्यादा है अंदर की temperature सुरक कम है तो देखिए बाहर से उनको kinetic energy मिलेगा उनकी molecules को तो वो बागना start कर देगा थोड़ा depth concept है इतना जाने की ज़रूरत नहीं है आप सिर्फ इतना जान लो कि conductor के पास free electrons होता है कैसे आता है हमने दिखाया atomic structure बना के ठीक है ये free electrons conductor के अंदर randomly move करता रहता है कैसा move करता रहता है randomly move करता रहता है क्यों move करता रहता है thermal energy के वज़ा से ये सिन कुछ ऐसा भी आप याद रख सकते हो कि मान लो ये आपका classroom है क्या है classroom है और ये classroom के अंदर कुछ शेतान बच्चे ठीक है classroom पे अभी कोई भी teacher नहीं है ठीक है तो भाई ये क्या शांती से बेटा रहेंगे बिल्कुल नहीं वो क्या करेंगे पड़ाई करते रहेंगे बिल्कुल नहीं zero chance है तो वो क्या करेंगे जिसको जहां मर्जी इदर उदर इदर उदर बागता रहेगा ये जो सेतान बच्चे है classroom के ठीक है अच्चा अब ही अगर इनकी ये जो random motion है इनको हटा के एक specific velocity specific दिशा देना है तो क्या करना पड़ेगा classroom पे teacher की आना जरूरी है teacher को आना पड़ेगा तो चलिए वैसे ही conductor के पास जो free electrons है उनको specific दिशा देने के लिए एक teacher यानि की cell और battery का connect करना जरूरी है ये होता है higher potential ये होता है lower potential ये क्या है ये एक battery और cell cell बना देते है ये एक cell है देखिए cell और battery में difference क्या होता है देखिए cell होता है एक single unit यानि कि एक बड़ा रंड़ एक चोटा रंड़ इसा higher potential lower potential और battery होता है combination of cell यानि कि बड़ा चोटा बड़ा चोटा बड़ा चोटा ऐसा जब दो तिन cell एक साथ connect कर देते है तब उसको battery कहते है clear है ये है battery ये है cell तो ये हमने एक cell connect किया cell connect करने से क्या हुआ electron की जो ये random motion है ये हट जाएगा तो आभी वो कैसा move करेगा देखिए येसा था electron हमारा तो आभी इस negative के वज़ा से इदर आएगा negative इस positive के वज़ा से इदर आएगा positive आभी देखो negative ने negative electron को इन सभी negative electron को इस direction पे दख्का देगा रिपल करेगा electron पे negative charge होता है इदर पे negative charge तो negative negative repulsion होगा electron इस दिशा में भागेगा बोलो clear हुई बात बोलो clear हुई classroom पे teacher आया student भागना start कर दिया तो वैसे ही conductor की across हमने cell connect किया तो free electrons जो थे अपने random motion चोड़के एक specific velocity से आगे की तरफ बागता रहता है और इस velocity को कहते है drift velocity क्या velocity drift velocity और इसको b d एसा लिखा जाता है velocity drift ठीक है drift velocity बोलो clear है आभी एक question है कि क्या बाई electron हमेशा एसा ही move करेगा नहीं electron एसा भी move कर सकता है depend करेगा आपने cell कैसे connect किया देखो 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 मान लो इस conductor को कुछ you ठीक है अभी electron है ऐसा ठीक है अच्चा अभी आपने cell को ऐसे connect कर दिया ये negative ये positive तो इस negative के वज़ा से इधर आएगा negative इस positive के वज़ा से इधर आएगा positive अभी देखो negative ने negative electron को इस direction पर आभी रिपल करेगा तो electron इधर भागना start कर देगा पहले case में इधर भाग रहा था अभी इधर भाग रहा है ठीक है तो क्यूँ change हुआ direction क्यूँ change हुआ क्यूँ कि हमने cell की जो connection है उसको change कर दिया देखिए पहले case में इधर positive था अभी इधर negative आ गया ठीक है अगर अपने cell की connection को change कर दिया तो electron opposite दिशा में भागना start कर देगा बोलो clear है clear है दोनो case clear हुआ clear हुआ चलो अभी एक चीज़ देखो cell को हम क्यूँ essay बनाते है इसको देखते है यानि की internal structure of cell देखेंगे अभी चली इनको note करना है तो कर लो फिर से बताए electron specific velocity से आगे की तरफ बागता है जिसको कहते है drift velocity BD से लिखा जाता है ठीक है चलो cell को क्यूँ एसा लिखते है देखिए हम सभी इने cell और battery हमारे गर में देखा है कैसे दिखता है यह कुछ यू दिखता है देखिए यह सा दिखता है ना चली अगर आपने कभी cell को इसा खूल के देखा है तो इसके अंदर एसा एक rod मिलेगा आपको ठीक है यह chemical है और इधर पे कुछ powder like substances देखने को मिलेगा तो इन दूनों chemical के बीच में rod powder के बीच में एक chemical reaction होता है क्या होता है एक chemical reaction होता है बिसिकली बोले तो एक redox reaction होता है ठीक है यह जो chemical reaction है इसके बारे में आप class 12 chemistry में जाके electro chemistry chapter पर पढ़ोगे ठीक है फिलहाल आप जान लो कि battery के अंदर दो chemical के बीच में chemical reaction होता है और इस reaction के वजह से इस side negative charge accumulate होना negative charge आना शूरू कर देता है और negative अगर इस side आएगा तो positive बैचारा आकेला इस side मनना शूरू कर देगा बोलो क्लियर होई बात chemical reaction के वज़ा से इस side negative charge आना शूरू कर देता है और इस side positive अकेला बाच जाता है चलिए, तो इन negative के वज़ा से इस terminal को negative माना जाता है और इन positive के वज़ा से इस terminal को positive माना जाता है आभी मुझे बताओ क्या हमेशा इसको इधर पर बनाना possible है, बहुत ही time consuming process है, इसलिए हम इसको चोटा करके ऐसे लिखते है positive यानि की higher potential negative यानि की lower potential ऐसा positive negative और इसको cell नाम देखे इधर पर ऐसा connect कर देते है बोलो clear हुई बात, बोलो clear हुआ क्यों chemical reaction के वज़ा से ऐसा आता है, तो इक ये battery का अंदर की structure हमने देखा, cell को क्यों ऐसा लिखते है ये भी देखा, तो देखिए higher potential, lower potential यानि की potential की difference, higher potential lower potential, potential की difference तो हम कह सकते है कि cell के अंदर potential difference होता है क्या होता है, potential difference होता है इसके बारे में एक से परेट topic है, next video में cover करेंगे ठीक है, तो फिलहाल आप जान लो कि cell के अंदर potential difference है जैसे कि teacher के पास tick है, student बागा, cell के पास potential difference है, electrons बागा clear है बात, clear है, चलिए, note कर लो इतना, note कर लो, फिर आगे बताए, कर लिया, चलो एक चीज़ देखो, electron बाग रहा है, charge बाग रहा है, तो वाई मैंने पहले ही बताया अगर charge move करेगा, तो current बनेगा, तो क्या इधर पर current नहीं बनेगा, बिल्कुल बनेगा, देखिए electrons, यानि कि charge ऐसा बाग रहा है, तो current बनेगा ऐसा, यानि कि tick opposite charge की इधर पर देखिए, electron ऐसा बाग रहा है, तो current ऐसा बनेगा, टिक opposite है, यानि कि electron अगर ऐसा जा रहा है, तो current ऐसा जाएगा, टिक है, electron अगर ऐसा move कर रहा है, तो current ऐसा बनेगा, current और electron की जो दिशा है, move करने का वो opposite होता है, टिक है, तो हमने एक चीज़ देखा कि जब हमने cell को connect किया तो electron दोड़ना start कर दिया एक constant velocity से आगे की तरफ बागना start कर दिया और इस velocity को हमने नाम दिया था drift velocity क्या velocity? drift velocity ठीक है? अच्छा, इस case में देखो electron इदर से इदर move कर रहा है यानि की right से left की तरफ बाग रहा है ठीक है? लेकिन इसके case में electron left से right की तरफ बाग रहा है क्या सही बात? यसा क्यूं हो रहा है? देखिए, यसा हो रहा है battery के connection के वज़ा से इदर पे हमने battery का higher potential को इस side रखा तो positive आया इदर lower potential को इस side रखा तो negative गया इदर ठीक है इस side देखिए, higher potential को इस side रखा तो positive आया इदर और lower potential को इस side रखा तो negative गया इदर तो हुआ क्या? negative के वज़ा से negative electron के उपर repulsion हुआ ये by negative ने electron के उपर negative charge होता है तो repel किया electron इस direction पर बागना start कर दिया इस case में देखोर इस negative के वज़ा से इदर आया negative तो negative ने negative electron को इस direction पर repel किया तो electron आभी इदर बागना start कर दिया तो हम देखा कि जब हम cell को ऐसे connect करते है electron ऐसा बागता है और जब हम cell को ऐसे connect करते है तो electron ऐसा बागता है clear है? clear है बात बो? अच्छा बनेगा ठीक है चार्ज मूव कर रहा है तो current बनेगा ठीक है ये बात हमने बताया charge charge मूव कर रहा है तो current है ठीक है तो भाई इदर पे भी तो charge मूव कर रहा है गोर से देखो इदर पे भी तो charge मूव कर रहा है electron बाग रहा है clear है इलेक्ट्रोन बाग रहा है, तो क्या current है इधर पे, बिल्कुल है, देखिए, अगर electron इधर से, यानि कि negative से positive की तरफ जा रहा है, electrons, यानि कि charge, तो current आपका हमेशा positive से negative की तरफ जाएगा, clear है बोलो, इस case में देखो, electron निगेटिव से positive की तरफ जा रहा है, तो आपका current जो है वो positive से negative की तरफ होगा, current को I से लिखते है, current को I से लिखते है, टिक है, clear है बोलो, अगर electron ऐसा जा रहा है, तो current ऐसा जाएगा, clear है, अगर electron ऐसा जा रहा है, current ऐसा जाएगा, अगर electron मानलो की आपकी ऐसा जा रहा है, तो current आपकी ऐसा जाएगा, पूरा opposite होगा दुनों का direction चार्ज यू जा रहा है, current यू आएगा, टिक है, बट ऐसा क्यू होता है, सुनिए, ऐसा क्यू होता है, this is because कि current की जो invention हुआ था, वो electron की invention से बहुत पहले हुआ था, यानि कि जब current की बारे में जना गया था, तब electron की बारे में किसी को भी कुछ पता नहीं था, टिक है, किसी क इसको भी कुछ प्रोपा knowledge नहीं था, electrons की बारे में, जब current की discovery हुआ था, इसलिए ये मना जाता है, कि current हमेशा positive से, यानि कि higher potential से, lower potential की तरफ move करता है, इस case में भी देखिए, current हमेशा positive से, यानि कि इधर से lower potential की तरफ move करता है, टिक है, ये एक conventional direction है current की, लेकिन बाद में य ये realize किया गया, ये जना गया कि इधर पे तो खेल electron का भी है, ये तो खेल electron ही खेल रहा है, टिक है, clear है बोलो, इसलिए ऐसा opposite direction माना जाता है दुनों का, टिक है, आभी मेरा बात कुछ ही हूँ, ति बाई, charge ने move किया, current बना, charge ने move किया, current इधर पे भी बना, तो current heading लगाई ये electric current, इसके बारे में details में जानते है, heading लगाईए electric current, बोलो, heading लगाईए electric current, electric current, current को हम i से लिखते है, देखिए, i से लिखते है, तो इसको small i से भी लिखा जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छा, electric current हमने देखा, charge ने flow किया, current बना, तो हम कह सकते है कि current is basically rate of, rate of flow of charge, rate of flow of charge, electrons और charge ने जब flow किया, तब current बना, तो current is basically rate of flow of charge, आभी rate क्या है, rate क्या है, ये बता दो, rate तो समझ में नहीं आया, देखिए, physics में rate का मतलब होता है, divided by time और with respect to time, तो current यानि कि i equal to rate of, यानि कि divided by time of flow of charge, यानि कि Q, charge को हम, Q से लिखते है, तो current is basically the rate of flow of charge, I equal to Q by T, जरूर याद रखना ये formula, बहुत काम की है, तेक है, अभी देखो, Q का जो SI unit, अच्छा, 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 I एकदर पे क्या है, I है current, I क्या है, Q क्या है, Q है इदर पे charge, और T क्या है, T है इदर पे time, clear है, ये जानते है हम, अच होता है, Q, time की SI unit होता है, second, तो I equal to Q by second, इसको कहते है, M, P, R, क्या कहते है, M, P, R, बो, फीट से बो, इसको क्या कहते है, M, P, R, और इसको S से लिखा जाता है, तो अगर किसी ने बताया कि current की SI unit क्या है, current की SI unit है, M, P, R, charge की SI unit क्या है, Q, C से लिखा जाता है, ठीक है, clear है, नूट कर लो इसको, नूट कर लो, कर लिया, चलो हटाए जाए, चलो, तो हमने बताया current की SI unit क्या है, ampere है, और इसको column by second भी कह सकते हो, आभी देखो important बात, आभी ओर important बात सुनो, हमने बताया कि SI unit of current, the SI unit of current, current की SI unit क्या है, ampere, क्या है, ampere, जिसको S हे लिखा जाता है, second बात, current को हमेशा, current को हमेशा, एक instrument के through measure किया जाता है, जिसको कहते है, emitter, क्या कहते है, emitter, तो current is, current is always measured, always measured with an instrument, instrument, एक instrument के द्वारा, measure किया जाता है, with an instrument called, emitter, called emitter, ठीक है, अच्छा, emitter को हमेशा, series में connect किया जाता है, always connected in, यह बहुत important बात, भाई, always connected in series, एक मार की question आ सकता है, अभी जो बात में बताऊंगा, always connected in series, emitter को हमेशा, series में connect किया जाता है, मान लो, यह conductor है, इसके through आपको current measure करना है, तो series में connect कर दो, emitter, positive, negative, टिक है, तो emitter को हमेशा, series में connect किया जाता है, ऐसे लिखते है emitter को, टिक है, clear है, बोलो, अच्छा, तो हमने क्या बताया, current की SI unit, column by second, यानि की MPR, clear है, अच्छा, current को एक instrument के द्वारा मेधर किया जाता है, क्या नाम है emitter, emitter को कैसे connect किया जाता है, series में, अब ही emitter दिखता कैसा है, वो भी बता देते है, चलिए emitter कुछ ऐसा दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है emitter, देखिए, ऐसा होगा कुछ emitter, अगर आपने lab पे कभी देखा है तो, इधर पे एक needle होता है, जो की reading देता है, positive, negative, ठीक है, भाई, और क्या बताए, और क्या बताए, clear है, ऐसा होता है emitter, ठीक है, अच्छा, आभी देखो, दो तिन question हम solve करेंगे, ncrt खा होगा, जो की बहुत important है, उनको solve करने से पहले, हमें i equal to q by t ये formula, हमारा खून में दोड़ना चाहिए, i equal to q by t, current equal to rate of flow of charge, q इधर पे charge है, t इधर पे time है, यानि कि second, ठीक है, time के assignment क्या होता है, second, ठीक है, अच्छा, तो हमने पड़ा, i is equal to q by t, ठीक है, अच्छा, इधर पे i क्या है, i की assignment है, ampere यानि की a, q की assignment क्या है, column यानि की c, और time की assignment second यानि की s, ठीक है, तो 1 ampere equal to 1 column by 1 second, clear है, अभी अगर मान लो, exam में question आ गया, define 1 column, ये ncrt का question है, define 1, sorry, define 1 ampere पहले करते है, define 1 ampere, ये ncrt का question है, बाई, ncrt का, define 1 ampere, की by 1 ampere define करो, तो देखिए, कैसे आप answer करोगे, इधर से answer आएगा, i equal to q by t, i यानि की ampere, q यानि की column, t यानि की second, ठीक है, तो 1 ampere is that amount of current, ampere क्या है, current क्या है, तो 1 ampere is that amount of current produced, when 1 column charge flows in 1 second, जब 1 column charge, आरे बाई, जब charge flow करेगा, तभी तो current बनेगा, तो 1 ampere is that amount of current, जब 1 column charge 1 second में flow करता है, जब 1 column charge 1 second में flow करता है, तो जितना current बनता है, वही 1 ampere कहलाता है, तो आप लिख दो इदर पे, कि 1 ampere, यह लिख देते है, 1 ampere is that amount of current, that amount of current produced, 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 when 1 column charge, 1 column charge flows in 1 second, through a circuit, through a circuit, तो लिख देना, ठीक है, 1 ampere is that amount of current produced, when 1 column charge flows in 1 second, जब 1 column charge flow करेगा, भाई, जब charge flow करेगा, तभी तो current बनेगा, तो जब 1 column charge 1 second में flow होता है, तब जितना amount of current बनता है, वही 1 ampere कहलाता है, ठीक है, second question मान लो, इसके उपर star लगा दो, बहुत important, इसके उपर भी star मार दो, मान लो question आगया, define 1 column, define 1 column, define 1 column, ठीक है, तो आपका answer क्या होगा, देखिए, इसको cross multiply करो, 1 column equal to 1 ampere into 1 second, ठीक है, तो देखिए, define 1 column, 1 column is that amount of charge transported by 1 ampere current in 1 second, 1 ampere current, 1 second में जितना charge transport करेगा, वही 1 column कहलाएगा, तो 1 column is that amount of charge, that amount of charge transported, transported, transported by 1 ampere current in 1 second, ठीक है, 1 second, इधर पर 1s, 1a, एसा लेहीं लिखना है, ओएणी 1s, एसा लिखना है, ठीक है, तो 1 column is that amount of charge transported by 1 ampere current in 1 second, जब 1 ampere current 1 second में जितना charge transport करेगा, वही 1 column कहलाएगा, 1 ampere, 1 column, दो question हो गया, ठीक है, question आने का बहुत ज्यादा chance है, ये दोनों, ठीक है, root कर लो इनको, हटाया जाए, NCRT का एक numerical है, उसको करे, example का, चले, तो आभी देखो, example number 12.1, अपका NCRT का, एक question है, इसको serve करते है, देखे, question हमसे क्या पूचा है, देखते है, question पूचा है, एक current of 0.5 ampere, ये example number 12.1 है, ठीक है, example number 12.1, question क्या पूचा है, एक current of 0.5 ampere, याने की current given कितना है, 0.5 ampere, तो आप लेके दो इधर पे given, i equal to 0.5 ampere, clear है, 0.5 ampere is drawn by a filament of an electric bulb for 10 minute, 10 minute, याने की time given है, time कितना given है, t equal to given है, 10 minute, हमें minute में नहीं चाहिए, हमें second पे convert करना पड़ेगा, क्योंकि, जब हमने i equal to q, बटे t formula दिखा था, तो t किदर पे ता, second पे, टिक है, तो second पे convert करो, 10 minute, 10 minute को second पे convert करे, तो एक minute होता है, 60 seconds, देखिये, आपका जो one minute है, वो कितना होता है, 60 seconds होता है, ठीक है, तो 10 minute कितना होगा, 10 into 60, याने की 600 seconds, ठीक है, 600 seconds है, एस लिगदेते है, तो time कितना आया, 600 seconds बहू, हमें क्या find करना है, find the amount of electric charge that flows through the circuit, हमें क्या करना है, amount of electric charge यानि कि Q कितना है इससे find करना है तो देखिए बाई relation I equal to Q by T इस formula को लगाओ इसलिए मैंने बताया बहुत important यह एक मार्क के question आ सकता है तो हम क्या जानते है We know We know I equal to Q by T सही है? अच्छा हमें क्या चाहिए? Q चाहिए तो Q equal to आएगा I into T बोलो सही है अच्छा I के value है 0.5 time कितना है? 600 5,6 to 30 ठीक है? तो यह आएगा 300 हाँ सही है 300 कुलम Q equal to कितना आएगा? Q आएगा 300 कुलम अगर आपने C को नहे लेखते हो तो question गलत हो जाएगा बाई क्योंकि unit लगाना ज़रूरी है 300 कुलम चार्ज की assignate कुलम तेक है? अगर किसी ने बताया I equal to 5 गलत बात I equal to 5 ampere सही बाट I equal to किसी ने बताया अगर मालो 2 गलत है 2 ampere सही है तेक है? यानि कि current की assignate ampere लगाना बहुत ज़रूरी है क्लियार है बात? क्लियार है? अच्चा अभी और 2-3 question है इनको देखते है Question number 1 जो पूचा है NCRT का ही ये page number 200 का What does an electric circuit mean? एक electric circuit क्या मेन करता है? ये आपका NCRT का शायद first page में ही मिल जाएगा आपको electric circuit क्या है बाई? electric circuit is an continuous and close path of electric current continuous and close ये जरूर दो वाड यूज़ करना continuous and close path of electric current consisting of wire resistance resistance बोले तो बाल्ब, फैन वगेरा ठीक है क्या-क्या होता है? बैटरी होता है ये लिख देना switch होता है ठीक है? ये लेख सकते हो आप हो मर्क है? चलो next question number 2 define the unit of current हमने थोड़ी दर पहले किया था देखिए question number 2 क्या पुचा है? question number 2 पुचा define the unit of current define the unit of current देखिए unit of current क्या था? ampere तो define 1 ampere ये हमने solve किया थोड़ी दर पहले हाँ तो define 1 ampere किया था next देखो question number 3 calculate the number of electrons consisting of 1 coulomb of charge calculate the number of electron consisting of 1 coulomb of charge 1 coulomb of charge में कितने number of electrons होता है? देखिए ये भी हमने किया था ये भी हमने किया था कि 1 coulomb equal to 1 coulomb equal to 6.25 into 10 to the power 18 electrons यानि कि आप लेख सकते हो 6.25 into 10 to the power 18 electrons मिलके 1 coulomb की charge बनाता है ठीक है? हो गया question solved सारा? चलिए तो आज की वीडियो में बस इतना ही हमने पूरा current की topic आपको clear कर दिया next video में हमने क्या start करना है? देखिए हमने बताया था ये जो cell की pass ये जो cell की pass जो हमारा potential difference था potential difference था वो कहा से आया है? इसके बारे में पूरा details में बात करना है potential difference की बारे में clear है तो next video में हम potential difference की topic से start करेंगे तब तक के लिए bye bye